14 सितंबर हिंदी डे या हिंदी दिवस सरकारी कार्यालयों में, स्कूलों में, कॉलेजों में, यूनिवर्सिटीज़ में एक कार्यक्रम, शपथ हिंदी में काम करने की, और उस शपथ के बाद कार्यालयों में लोग चले जाएंगे, अपनी सीट पर इंग्लिश में ही काम करेंगे। कॉलेजों में, यूनिवर्सिटीज़ में और स्कूल में टीचर्स और प्रोफेसर इंग्लिश में ही पढ़ाएंगे। ये वार्षिक कर्मकांड या अनुष्ठान ये हर 14 सितंबर को हम लोग मनाते हैं। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान में हिंदी भाषा को राजभाषा का दर्जा दिया गया। ध्यान रखिएगा, राजभाषा। संविधान में कोई भी भाषा राष्ट्रभाषा के रूप में उल्लिखित नहीं है। और ये कर्मकांड करने के लिए, ये अनुष्ठान करने के लिए सारे विभागों में ठीक-ठाक बजट भी आता है, जिसको खर्च भी करना है। स्वतंत्रता के 70 साल हो गए, लेकिन आज भी हम लोग मानसिक गुलामी का शिकार हैं। अंग्रेजी को हमने सफलता का मापदंड बना लिया है। एक मन में बात आ गई है कि अगर अंग्रेजी जानते हैं तो जीवन में सफल हैं। शायद हमने जापान का, जर्मनी का, इटली का, इजराइल का और यहाँ तक चीन और रूस का उदाहरण नहीं जाना है, ना पढ़ा है, ना सुना है। इन सारे देशों में जो भी विकास की धारा बही है वो उनकी अपनी स्थानीय भाषा के कारण बही है। वहाँ अंग्रेजी का कोई प्रभाव नहीं है, ना कोई अंग्रेजी बोलता है, ना लिखता है, ना समझता है। रूस ने जब अपना पहला अंतरिक्षयान स्पुतनिक अंतरिक्ष में भेजा तो पूरे विश्व में एक तहलका, एक हलचल सी मच गई थी। कारण सारा तकनीक का काम रूसी भाषा में होता था। जापान में जितने शोध पत्र होते हैं पूरे विश्व के, वो सब जापानीज भाषा में अनुवादित करके वहाँ के शोध करने वाले लोगों को दिए जाते हैं। हिब्रू इजराइल की भाषा अगर केवल जीवित है तो वहाँ के लोगों की मानसिकता के कारण।
चीन की चाहे हम जितनी बुराई कर लें, चाहे जितना बैकआउट चीन का नारा लिख के घूमें, लेकिन आज चीन ने जो विकास प्राप्त किया है वो अपनी देसी भाषा के कारण किया है। यदि अंग्रेजी ही सफलता का मानक होती तो शायद जो विकास, जो प्रगति इन देशों की हमको दिखाई दे रही है, शायद ना होती। एक आंकड़ा बताता हूं आपको। अफ्रीकन जो देश हैं वहां अपनी मातृभाषा का विकास नहीं हुआ। आज वो देश पूरे विश्व में सर्वाधिक पिछड़े माने जाते हैं। अंग्रेजी भाषा भारतवर्ष में केवल 15-16 परसेंट लोगों द्वारा बोली, समझी और अपनाई जाती है। लेकिन इस देश का दुर्भाग्य है कि देश के सबसे बड़ी जो सदन है, लोकसभा, राज्यसभा, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, उच्चतम न्यायालय, इनमें अधिकांश काम आज भी इंग्लिश भाषा में होता है। कारण, हमने अपने माइंडसेट को अभी भी गुलामियत से दूर नहीं कर पाए। अंग्रेजियत भरी हुई है हमारे अंदर। अपने बच्चों को शैशव काल से ही हम कुत्ते को डॉग और गाय को काऊ कहना सिखाते हैं। शायद ये आधुनिक होने का पर्याय मान लिया हमने, सामाजिक प्रतिष्ठा से जोड़ लिया है। आपने भी देखा होगा, किसी सेमिनार में, किसी मीटिंग में, किसी बैठक में अगर कोई वक्ता हिंदी में बोलना शुरू कर देता है, अपने विचारों को हिंदी भाषा में व्यक्त करता है, तो वहां बैठे सारे लोग उसको अलग दृष्टि से देखने लगते हैं। लोगों की दृष्टि बदल जाती है। क्यों? वो हिंदी में बोल रहा है, जबकि बाकी सारे वक्ता अंग्रेजी में ज्ञान दे रहे थे। खुद को और बच्चों को अनावश्यक रूप से अंग्रेज दिखने और दिखाने की मानसिकता, इस पर रोक चाहिए होगी। टोरंटो विश्वविद्यालय की एक शोध है कि परिवार में माता-पिता, बाबा दादी, नाना नानी, चाचा चाची बच्चों से अपनी बोली, अपनी भाषा में संवाद करते हैं, कविता कहानी सुनाते हैं। बच्चा जो बहुत छोटा है वो उसको ग्रहण करता है और उसकी ग्रहण शक्ति बढ़ती है। इसका एक दूसरा प्रभाव क्या होता है कि वो बच्चा अन्य भाषाएं भी सीखने में, उनकी बातचीत को ग्रहण करने में वो शक्ति भी उसकी प्रबल होती है। घर की बोली और स्कूल की बोली, इनमें अगर समानता होगी, ये अगर एक होंगी तो बच्चे को समझ में ज़्यादा आता है। नई शिक्षा नीति में इस चीज़ को डाला गया है। क्या? कि पांचवीं तक की शिक्षा, हर बच्चे की प्राथमिक शिक्षा जो होगी वो उसकी मातृभाषा में होगी, जिससे बच्चे का मस्तिष्क ठीक तरीके से विकसित हो पाए। शिक्षा मात्र रोजगार का साधन नहीं है। शिक्षा जीवन जीना सिखाती है, जीवन मूल्य सिखाती है, संस्कार सिखाती है, जीवन को कैसे जिया जाए ये ज्ञान देती है। और अगर ऐसा नहीं होता तो खिचड़ी युवा पैदा हो जाते हैं, जो आजकल हैं समाज में, जो उनहत्तर और उन्यासी में अंतर नहीं बता सकते। ऐसा युवा समाज के लिए जब वो बाजार में कोई चीज़ खरीदने जाता है तो दाएं बाएं लोगों का मुंह ताकता और उनसे पूछता उनहत्तर माने क्या होता है। मस्तिष्क में जो मौलिक विचार अपने आते हैं वो हमेशा मातृभाषा में आते हैं, और जितने व्यवस्थित तरीके से हम अपनी विचारों को मातृभाषा में व्यक्त कर सकते हैं, शायद किसी और भाषा में नहीं कर सकते। भाषाएं चाहे जितनी आएं उतना अच्छा है। अंग्रेजी पर भी पूरा आधिपत्य होना चाहिए, पूरी पकड़ होनी चाहिए, लेकिन हिंदी पर अवश्य होनी चाहिए। हिंदी हमारी श्रद्धा का प्रतीक है और अंग्रेजी और अन्य भाषाएं केवल ज्ञान का। श्रद्धा ज्ञान से बहुत ऊपर है। अन्य भाषाएं सीखना बहुत अच्छा है, लेकिन हिंदी पर शर्मिंदा होना बहुत खराब है। अपने मान बिंदुओं का, अपने जीवन मूल्यों का, अपने संस्कार के प्रति श्रद्धा अपनी मातृभाषा से आती है। जब गाय को आप गाय बताओगे तब वो बच्चा गौ माता कहेगा, काऊ मदर नहीं कहेगा, क्योंकि उस प्रकार की भावना ही प्रकट नहीं होंगी। अंग्रेजी से अंग्रेजियत आती है, क्योंकि मूलभूत बात है कि जो भाषा है वो अपने साथ अपनी संस्कृति जाने अनजाने ले आती है। दोस्तों, हिंदी हमारी माँ है, हमें इसे जन जन के साथ ज्ञान और विज्ञान की भाषा बनाना है, तभी हम कह सकते हैं हिंदी हैं हम। सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल ACE-UP LIFE को, दबाइए बेल आइकॉन और पाइए लेटेस्ट वीडियोस की जानकारी।